इस वहकी बड़ी खबर आपको बतादे राममंदिर के मुद्धे पर सियास rikt रुखने का नाम नहीं ले रही है असम के मुख हिमंट्री हिमंत विस्वर सर्माने कोंग्रस पौट्टी और टिंसी पर निशाना साधा उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी पर हिंदू धर्म को बदनाम करने का आरोप लगाया राम मंदर को लेकर सियासत जारी है असम के स्टीम ने कॉंग्रेस पर हमला बोला है उन्होंने यहाँ पर प्रतिक्रिया दी है अपनी और राम मंदिर को लेकर जिस तरीकी की बयान बाजी हो रही है उसे लेकर ही यहाँ पर उनकी तरफ से बाते कही गए हम का नाम में अनप सनप सब्द बोलने में उनका जो कमपिटिशन है मैं उनको सैलेंस करके बोलता हूँ कि कभी बाबर का नाम में बोलो कभी औरोंग जिप का नाम में बोलो कभी अल्ला का नाम में बोलो हम तो ना अल्ला का खिलाब बोलता हूँ ना हम भगवान का खिलाब बोलता हूँ ना हम जैसास का खिलाब बोलता हूँ और एक और ब्रेकिंग निउस आपको बता दे इससे कांग्रेस पार्टी को बहुत तकलीफ हो रही है, उन्होंने कांग्रेस पार्टी पर सरातन धर्म को अपमान से देखने का भी आरोप लगाया है धर्म के प्रती कांग्रेस नित गड़बंधन अपमान की दृष्टी से जो बात करता है जो काम करता है वो कांग्रेस और विशेष्टा गांधी परिवार के संसकारों को दर्शित करवाता है जिन लोगों ने बाबर की मजार पर माथा टेका वो राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के निमंतरन को ठुकरा रहे हैं जब तक राम लला टेंट में विद्यमान थे तब तक कॉंग्रेस को कोई तकलीफ नहीं थी आज भव्य मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है इसलिए कॉंग्रेस के नेताओं का कलेजा फटता है एक और बड़ी खबर मिल रही है उपराश्पती जगदीब धनकर ने जैपूर में राम मंदिर को लेकर बयान दिया उन्होंने अपने बयान के जरिये राम का विरोध करने वालों पर निशाना साधा उपराश्पती ने साफ कहा कि राम को नहीं मानना सम्विधान का अपमान है क्योंकि राम राज्य की कल्पना भारत के सम्विधान में नहीं थे और सम्विधान निर्मताओं ने इसे पराकाश्ठा पर रखा है हुआ है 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 हुआ है कुझे है तो सब्सक्राइब कर दो अब एक कि राम की करतना राम राजे की करतना वालत के स्विधान में ही तैंकि रिमा ने इसे नो प्राकाश्ठा पर रखा है इसने धान में जो फीच से ज्याजा चित्र हैं उन्ली भोरी कजी कारूं के उपर जो चित्र है उसने नहां जो सिकता है इसने जाँ जाँ अब यह अगे जो पीड़ा होती है जब कोई उन्हा किसी का आवोचन भी करता तो प्राश्रुपती जगदीब धनकर को आपने सुना उन्होंने साफतोर पर कहा कि जो राम को कल्पनिक मानते हैं वो अग्यानी है क्योंकि राम राज्य की कल्पना जो है वो सम्विधान में इसका जिक्र किया गया है ऐसे में राम विरोधियों पर उनकी तरफ से निशाना साधा गया जो लोग राम को लेकर सवाल उठाते हैं उन्होंने यहां सम्विधान साधा साथ ही स उन्होंने इस तोर पर ये कहा कि संविधान्स के अंदर राम राज्यक की करपना की गई है और अगर कोई राम को करपनिक बताता है तो जाहिर तौर पर वो अग्यानी है